Dear learners, myself Narinder Kaur from IGNOU Study Center 2206. आज का हमारा टॉपिक है ऑपरेटिंग सिस्टम के Page Replacement Algorithm के ऊपर। और हमारी फर्स्ट जो एल्गोरिदम है जिसके ऊपर हम आज डिस्कशन करेंगे वो है First In First Out. तो इसके लिए हम पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Page Replacement Algorithm हम क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो हमारे हम जो भी हमारी मेन मेमोरी के अंदर पेजेस होते हैं, जहाँ हमारी मेन मेमोरी का जो साइज़ है वो बहुत लिमिटेड होता है, तो सेकेंडरी मेमोरी से हमें अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली पेजेस को मेन मेमोरी के अंदर लेकर आना पड़ता है। लेकिन फिर से वही चीज़ है, क्योंकि मेन मेमोरी का साइज़ लिमिटेड होने की बजाय से हमें अगर कुछ नए पेज अपनी मेमोरी के अंदर लेकर आने हैं तो उसके लिए पुराने पेज जो हमारे मेन मेमोरी के अंदर पड़े हुए हैं उनको हमें रिप्लेस करवाना पड़ेगा। तभी उसकी जगह हम क्या कर सकते हैं, नए पेजेस को अपनी मेन मेमोरी के अंदर लेकर आ सकते हैं। तो इसके लिए हमारे पास बहुत टाइप्स की आगे एल्गोरिथम्स बनी हुई है। तो सबसे पहले जो आज हम डिस्कस करेंगे वो है हमारे पास FIFO, First In First Out. जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें क्या है कि जो पेज हमारे पास सबसे पहले मेन मेमोरी के अंदर आएगा उसी को आप क्या करोगे, रिप्लेस करोगे। जिस सीक्वेंस में हमारे पास पेजेस आ रहे हैं उसी सीक्वेंस में आप उसको रिप्लेस करते जाओगे। तो इसके लिए हमारे पास एक एग्जाम्पल है, हम उस एग्जाम्पल के थ्रू ये, अ, एल्गोरिदम डिस्कस करेंगे। तो हमारे पास है जैसे obtain the total page fault using FIFO page replacement algorithm for the following sequence of pages, consider total 3 frames in memory. तो आपके पिछले एग्जाम्स के अंदर ये क्वेश्चन आ चुके हैं, तो हम उसी में से एक क्वेश्चन लेकर इसकी हम एग्जाम्पल करते हैं। तो सबसे पहले आपने अच्छे से इस, अ, क्वेश्चन को रीड करना है, तो क्योंकि इसमें हमें क्या दिया हुआ है, एक तो हमें ये पता इसमें कि हमने कौन सी Page Replacement Algorithm use करनी है। तो यहाँ पर FIFO लिखा हुआ है, that is First In First Out algorithm. उसके बाद हमारे पास एक सीक्वेंस दिया हुआ है, ये जो सीक्वेंस है ये हमारे पेजेस है जो हमने सेकेंडरी मेमोरी से मेन मेमोरी के अंदर लेकर आने हैं।
उसके बाद जो हमें नोट करना है वो क्या है कि टोटल जो फ्रेम्स हैं इन मेमोरी के अंदर वो हमारे पास कितने होंगे। तो आपको पता है कि जो फ्रेम्स का साइज़ वो पेज के साइज़ के इक्वल होता है। तो it means हमारे पास जितने फ्रेम साइज़ होंगे, जितने फ्रेम्स उसने दिए होंगे, उतने ही एक टाइम पर आप क्या कर सकते हो, पेज को अपने फ्रेम्स के अंदर लेकर आ सकते हो। तो टोटल हमें कितने दिए हुए हैं हमारे एग्जाम्पल के अंदर, थ्री फ्रेम्स दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ये एक टेबल सा बना रखा है, तो इसमें मैं इसके थ्रू मैं आपको इस एग्जाम्पल के बारे में बताऊंगी। तो पहले है हमारे पास तीन फ्रेम्स, तो हम इनको नाम दे देते हैं। जैसे ये हमारे पास है फ्रेम वन, ये हमारे पास है फ्रेम टू और ये हमारे पास है फ्रेम थ्री, क्योंकि टोटल हमारे पास कितने फ्रेम्स हैं, थ्री फ्रेम्स हैं। और हम एल्गोरिथम्स कौन से यूज़ कर रहे हैं, FIFO. FIFO means first in first out. और ये हमारी मेमोरी का सीक्वेंस है, ये हमारी जो पेजेस की रिक्वायरमेंट है उसका सीक्वेंस है। तो सबसे पहले हमारे पास अभी मेमोरी के अंदर कोई भी पेज नहीं है, तो it means हमने सबसे पहले फर्स्ट पेज को लेकर आए। तो जैसे ही मैं फर्स्ट पेज को हम लेकर आए तो ये कहाँ पर जाएगा, यहाँ पर फर्स्ट फ्रेम के अंदर, क्योंकि सारे फ्रेम्स स्टार्टिंग में इनिशियल में क्या है वो एम्प्टी है। ठीक है, तो जब इसके लिए हम दो यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, एक हम क्या कर रहे हैं पेज हिट और दूसरी हम क्या यूज़ कर रहे हैं पेज मिस। पेज मिस का मतलब क्या है कि अगर आपको वो यहाँ पर नहीं मिलेगा, और पेज हिट का मतलब क्या है कि अगर आपको वो पेज हमारी मेन मेमोरी के अंदर ही मिल रहा है तो वो क्या होगा हमारे पास पेज हिट। ठीक है, तो सबसे पहले ये क्या हुआ, हमें अभी मेमोरी के अंदर नहीं मिला, तो यहाँ पर क्या हो गया आपका पेज का मिस मिल गया, जिसे हमें क्या कहते हैं पेज फॉल्ट कहते हैं। ठीक है, तो चाहे आप इसको पेज फॉल्ट लिख लो चाहे आप मिस लिख लो, तो एक ही बात है। उसके बाद क्या आ गया हमारे पास सेकंड, इसको हमने कंप्लीट कर लिया फर्स्ट रिंग को। अब हम कहाँ पर गए हैं सेकंड, तो सेकंड टू अभी भी हमारे पास क्या है सिर्फ एक ही है, और फिर से ये कहाँ पर जाएगा सेकंड फ्रेम के अंदर, तो यहाँ पर भी आपको क्या हो गया एक मिस हो गया। उसके बाद क्या आ गया थर्ड थ्री, तो ये अभी हमारे पास तीन फ्रेम्स हैं, तो तीनों को हम क्या करेंगे फिल करेंगे वन बाय वन।
तो थ्री पेज फॉल्ट हमारे पास हो गए, थ्री मिस अक्कर्स हो गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट वन फिर से आ गया, क्योंकि वन हमारे पास ऑलरेडी यहाँ पर पड़ा हुआ है, तो इसके लिए हमारे पास ये क्या होगा, हिट हो जाएगा, क्योंकि हमें दोबारा से इस पेज को यहाँ पर लेकर आने की, मेन मेमोरी के अंदर लेकर आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो ऑलरेडी हमारे पास मेमोरी के अंदर पड़ा हुआ है। तो इसको हम क्या कहेंगे, हिट कहेंगे, और बाकी हमारे पास ऐसे ही पड़े हुए हैं। नेक्स्ट आ गया फिर से हमारे पास फोर। तो देखो फोर नंबर का फ्रेम यहाँ पर पड़ा हुआ है, नहीं, फोर नंबर का पेज हमारे फ्रेम के अंदर नहीं पड़ा हुआ है, तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक किसी एक पेज को रिप्लेस कर कर उसकी जगह खाली कर कर इस पेज को हमें मेन मेमोरी के अंदर लेकर आना पड़ेगा। तो इसके लिए हम एल्गोरिदम देखेंगे। तो हमारी एल्गोरिदम कौन सी है, First In First Out. तो इसका मतलब क्या है कि जो पेज सबसे पहले आपके मेन मेमोरी के अंदर आया उसी को हम क्या कहें करेंगे, सबसे पहले आउट भी करेंगे। तो हमें पता है कि सबसे पहले हमारे पास कौन सा आया था, वन आया था, तो इसलिए हमने क्या किया, वन को रिप्लेस कर कर यहाँ पर क्या लगा दिया, फोर, और टू और थ्री हमारे पास ऐसे ही आएंगे, और ये क्या हो गया हमारे पास, मिस। ठीक है, क्योंकि वो पेज फॉल्ट हो गया, क्योंकि हमें वो पेज हमारी मेमोरी में नहीं मिला है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, और हमारी जो फ्रेम्स है वो ऑलरेडी क्या हो चुके हैं, फुल हो चुके हैं, तो हमें कोई Page Replacement करना पड़ेगा। तो कौन सा पेज आप रिप्लेस करेंगे, क्योंकि हमारी जो एल्गोरिदम है वो कौन सी है, FIFO, first in first out. इसलिए हमें जो सबसे पहले आया है हमारे पास पेज हमारी मेमोरी के अंदर, उसी को आप क्या करोगे, रिप्लेस करोगे। ठीक है, तो हमारे पास फोर हो गया। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ गया, टू। तो टू ऑलरेडी हमारे पास पड़ा हुआ है फ्रेम के अंदर, तो इसलिए हमारे पास कोई भी मिस अक्कर नहीं होगा। तो ये क्या होगा आपका, हिट अक्कर होगा। तो यहाँ पर क्या आ गया आपका, हिट आ गया। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ गया, फाइव। तो फाइव हमारे पास नहीं है, हमारे पास क्या है, थ्री टू फोर। तो इसमें हमें क्या लेकर जाना पड़ेगा, फाइव को। तो फाइव जब लेकर जाएंगे तो नेचुरली है फिर से हमारे फ्रेम्स को क्या है, फुल है, तो हमें कोई ना कोई क्या करना पड़ेगा, रिप्लेस करवाना पड़ेगा, किसी ना किसी पेज को रिप्लेस करवाना पड़ेगा। फिर से वही हम किसके अकॉर्डिंगली कर रहे हैं, FIFO के accordingly, first in first order के अकॉर्डिंगली। तो हम अब देखेंगे कि फोर टू थ्री इसमें से सबसे पहले हमारे पास कौन सा आया था। जो फोर टू थ्री है इस तीनों में से आपने देखना है कि सबसे पहले इसमें कौन आया था। तो आपको पता है कि हमारे पास फर्स्ट को तो हमने रिप्लेस कर दिया, उसके बाद हमने किसको फ्रेम के अंदर लेकर आए थे? तो सेकंड को। तो इसको हमने क्या करना है, रिप्लेस करना है। अब फोर एज इट आएगा, टू को रिप्लेस कर दिया तो हमारे पास क्या आ गया, फाइव, और ये थ्री एज इट। तो यहाँ पर फिर से हमारे पास क्या हो गया, मिस अक्कर हो गया, जिसको आप पेज फॉल्ट कहते हो। उसके बाद क्या आ गया हमारे पास, वन वन। फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, देखो हमारे पास ऑलरेडी फिल्ड है लेकिन इसमें वन नहीं है, तो यहाँ पर भी क्या होगा आपका मिस अक्कर होगा। मिस तो अक्कर होगा ये तो हमें पता चल गया, लेकिन फिर से वही प्रॉब्लम है कि किस पेज को हम रिप्लेस करेंगे। तो इसके लिए फिर से हमें क्या देखना पड़ेगा, अपनी एल्गोरिदम, कौन सी एल्गोरिदम कर रहे हैं, FIFO. तो FIFO में क्या होगा, जो फर्स्ट आपका अक्कर आएगा, जो फर्स्ट आपकी इनपुट होगी, उसी को आप क्या करोगे, फर्स्ट आउट करोगे। अब कहाँ पर देखना है आपने, इन तीनों में से देखना है। इन तीनों में से जो भी पहले आया है उसको आप क्या करोगे, फर्स्ट आउट करोगे, उसी को आप रिप्लेस करोगे। तो तीनों में से हमारे पास पहले कौन आया था, थ्री आया था। तो हमने क्या किया, थ्री को रिप्लेस कर दिया, उसकी जगह हमने वन को एंटर कर दिया और फाइव एंड फोर ये एज इट रहेंगे। उसके बाद क्या आ गया आपके पास, थ्री। हमारी स्ट्रिंग में, रेफरेंस स्ट्रिंग में क्या है, नेक्स्ट पेज नंबर क्या है, थ्री। तो फिर हमारे पास थ्री नंबर का कोई पेज यहाँ पर नहीं है, तो फिर से हमने क्या करना है, थ्री को एंटर करना है। तो किसको रिप्लेस करोगे, जो फोर फाइव और वन में से जो सबसे पहले हमने इंसर्ट किया था। तो सबसे पहले हमारे पास क्या था, फोर। तो फोर को हमने रिप्लेस किया और थ्री यहाँ पर एंटर करवा दिया। फाइव और वन हमारे पास एज इट रहेगा। उसके बाद फिर से नेक्स्ट हमारे पास क्या है, कौन सा पेज नंबर है, फोर। फोर पेज नंबर हमारे पास यहाँ पर नहीं है, वन फाइव थ्री है। फिर से हमें इसको एंटर करना है यहाँ पर, लेकिन कौन सी एल्गोरिदम के अकॉर्डिंगली हम अपने पेज को रिप्लेस करेंगे, FIFO के accordingly, first in first out को। तो वन फाइव थ्री में से कौन सा पेज हमने पहले इंसर्ट किया था, तो फोर के बाद हमने कौन सा किया था, फाइव। तो हम क्या करेंगे, फाइव को रिप्लेस कर देंगे और फाइव की जगह यहाँ पर के क्या लेकर आएंगे, फोर, और वन और थ्री एज इट रहेंगे। और ये क्या हो गया हमारा, एक मिस अक्कर हो गया। नेक्स्ट आ गया फाइव। फिर से हमारे पास वही प्रॉब्लम आ गई है क्योंकि हमारे तीनों के तीनों फ्रेम्स क्या हुए हुए हैं, फुल हुए हैं। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, फाइव को एंटर करवाने के लिए कोई ना कोई फ्रेम को किसी ना किसी पेज को हमें क्या करना पड़ेगा, रिप्लेस करवाना पड़ेगा, तभी हमारा वो फ्रेम एम्प्टी होगा और उसी की जगह हम इस फिफ्थ नंबर पेज को यहाँ पर इंसर्ट करवाएंगे। तो हमारे पास एल्गोरिथम कौन सी है, FIFO, first in first out. तो अब हमने किसमें से देखना है, इन तीनों में से देखना है कि जो सबसे पहले इंसर्ट हुआ है। तो इन तीनों में से हमने सबसे पहले इंसर्ट किसको करवाया था, वन को। तो अब हम वन को रिप्लेस कर रहे हैं और वन की जगह हम क्या लगा रहे हैं, फाइव फोर एंड थ्री। तो ये हमारे पास क्या है, मिस अक्कर हो गया। अब हमने क्या करना है, इनको काउंट कर लेना है। तो जितने हमारे पास मिस अक्कर होंगे उतने आपके पास क्या होंगे, पेज फॉल्ट होंगे। तो हम काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine. तो page fault, total page fault कितने हो गए आपके पास, टोटल पेज फॉल्ट ये आपके पास हो गए नाइन। ठीक है, तो कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है कि पेज फॉल्ट की बजाय पेज हिट बताओ कितने हिट हुए हैं, तो तब आपने क्या करने हैं, हिट को काउंट कर लेना है। टोटल पेज हिट कितने हुए हैं आपके पास, वन एंड टू। टोटल कितने हिट हुए हैं, टू हिट हुए हैं। तो ये कौन सी थी हमारे पास, किसके अकॉर्डिंगली कर रहे थे हम, FIFO Algorithm के accordingly. FIFO means first in first out. तो जब हमने स्टार्ट किया था तो हमारे पास ये तो तीनों फ्रेम थे, क्योंकि हमें उसने एग्जाम्पल में दिए हुए थे कि मेमोरी में आपके पास कितने फ्रेम्स हैं, थ्री फ्रेम्स हैं। ठीक है, तो इनिशियली हमें पता है कि मेमोरी में कोई भी हमारे पास पेज नहीं होगा। यहाँ पर मैं हमारी मेमोरी जो है वो क्या होगी, एम्प्टी होगी। ठीक है, तो हमने सीक्वेंस वाइज एक एक पेज को उठाया और उसको हमने यहाँ पर फिल करना शुरू कर दिया। तो जब जैसे ही हमारे तीनों फ्रेम्स हमारे फिल हो गए, पूरे के पूरे भर गए, उसके बाद जब हमने फोर्थ यहाँ पर इस वन को उठाया तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कोई ना कोई पेज को रिप्लेस करना पड़ेगा। वन उठाया तो वन ऑलरेडी हमारे पास यहाँ पर मेमोरी में पड़ा हुआ था, इसलिए हमने वन को चेंज नहीं किया। तो यहाँ पर क्या हुआ, हमें हिट हुआ, क्योंकि वो पेज हमारे पास ऑलरेडी मेमोरी के अंदर पड़ा हुआ था। नेक्स्ट फोर आया, फोर को क्या किया, फोर को हमारे पास कौन-कौन से मेमोरी में थे, वन टू थ्री, तो हमें क्या करना पड़ेगा, किसी ना किसी पेज को रिप्लेस करवाना पड़ेगा, क्योंकि तभी वो फ्रेम हमारा एम्प्टी होगा और उसकी जगह आप क्या करोगे, अपने फोर नंबर के पेज को वहाँ पर एंटर करवाओगे। तो हमारे पास एल्गोरिदम आपने बस देखनी है कि कौन सी है, उसी के अकॉर्डिंगली आपने चलते जाना है। सबसे पहले एल्गोरिदम हमारे पास First In First Out है, तो हमने देखा कि सबसे पहले कौन सा पेज हमने एंटर करवाया था, फर्स्ट, तो हमने फर्स्ट को रिमूव कर दिया और उसकी जगह पर हम फोर को एंटर कर दिया। तो ये भी हमारे पास क्या हो गया, एक पेज फॉल्ट हो गया। उसके बाद आ गया हमारे पास सेकंड, तो सेकंड ऑलरेडी हमारे पास पड़ा हुआ था थ्री टू फोर, तो सेकंड को भी हमने एज it रहने दिया। फिर से फाइव आ गया, तो फाइव हमारे पास नहीं था, फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, किसी ना किसी पेज को चेंज करवाना पड़ेगा, रिप्लेस करवाना पड़ेगा। तो फर्स्ट के बाद हमने यहाँ से आप इस स्ट्रिंग के थ्रू देख, देख सकते हो कि कौन सा आपका पहले आया था, कौन सा बाद में आया था। तो पहले हमने फर्स्ट, फर्स्ट को रिमूव करवा दिया था, अब हमारे पास क्या है, सेकंड, तो सेकंड को हमें क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। तो जैसे ही हमने सेकंड को चेंज किया तो उसके बाद क्या आ गया आपके पास, फिफ्थ को एंटर कर दिया। नेक्स्ट आ गया वन, तो फिर से टू के बाद हमने क्या किया था, थ्री, थ्री को हमने रिप्लेस कर कर वन एंटर कर दिया। फिर थ्री आ गया, थ्री भी हमारे पास नहीं है, तो सबसे पहले हमारे पास फोर, फाइव और थ्री में किसको एंटर किया था, फोर को, इसलिए हमने फोर को कर दिया रिप्लेस, उसकी जगह हमने थ्री को एंटर कर दिया। उसके बाद फोर आ गया, फिर से किसको रिप्लेस करना पड़ेगा, फाइव को, क्योंकि थ्री फाइव वन में सेकंड जो हमने एंटर किया था वो किसको किया था, फाइव को, तो फाइव को हमने चेंज कर दिया, रिप्लेस कर दिया फोर के साथ। फिर से वन को हमने किसके साथ रिप्लेस कर दिया, फाइव के साथ। अब हमने टोटल काउंट कर लेने हैं कितने हमारे मिस अक्कर हुए हैं, जितने मिस अक्कर हुए हैं वो क्या होंगे आपके पेज फॉल्ट हो गए। तो एग्जामिनर आपसे पेज हिट पूछ सकता है या पेज फॉल्ट पूछ सकता है। तो मिस कितने अक्कर हुए, one two three four five six seven eight nine, ठीक है। तो टोटल हमारे पास पेज फॉल्ट है वो नाइन है और टोटल जो हिट हुए हैं वो कितने हुए हैं, टू, ठीक है। तो आप ये हमारे पास थी FIFO page replacement algorithm. Next जो लेक्चर होगा वो आपका इन्हीं एल्गोरिदम में से एक दूसरी एल्गोरिदम लेकर आऊँगी, ऐसे ही एक एग्जाम्पल के साथ। अगर कोई डाउट हुआ या कुछ कोई पॉइंट आपको क्लियर नहीं हुआ है तो आपको नीचे कमेंट कर कर मुझे बता सकते हो, और कौन सा कोई ऐसा टॉपिक है जो आपने आ, करना है वो भी आप मुझे बता सकते हो। Thank you.